मैं भारत सरकार से मांग कर रहा हूं कि जो प्रदेश में जो जिन लोगों उत्तर भारतीय जो प्रवासी लोग हैं उनको जो अपने प्रदेश भेजा जा रहा है, तो सरकार ये बार बार कह रही थी कि हमारे प्रदेश में आप रहिए, हम आपको भोजन की व्यवस्था देंगे और इतने दिन से हम खिलाएंगे। जब इतने दिन तक सरकार खिला सकती थी तो उनको बिना मूल्य लिए उनको उनके प्रदेश भेजने की भी कोशिश की जा सकती है। अभी भी बार बार ये, ये सुनने में आ रहा है कि हमने कोई पैसे की मांग नहीं की, लेकिन तमाम लोगों ने अपने रसीद दिखाए हैं जिसमें कम से कम चार सौ सत्तर से लेकर सात सौ रुपये तक का उनको प्रवासियों को वापस भेजने का किराया लिया जा रहा है। इसके साथ ही मैं तमाम सामाजिक संगठनों से भी ये मांग करूंगा कि जो भी संगठन है वो मानव मानवतापूर्ण दृष्टि से तमाम सामाजिक संगठन भारत सरकार से ये मांग करे कि जो भी किराया इन गरीब मजदूरों से वसूला जा रहा है तो कृपया उनसे करबद्ध निवेदन है कि वो सरकार से ये मांग करे कि वो किराया ना वसूले और उनको मुफ्त में उनके वहाँ भेजने की व्यवस्था कराई जाए। कांग्रेस ने ये अनाउंसमेंट किया था कि हम जो भी खर्च है हम उठाने के लिए उसके प्रक्रिया में हम काम कर रहे हैं। तो हमारी भी आ, कल प्रदेश के जो वाइस प्रेसिडेंट हैं उनसे बात हुई तो उन्होंने बोला कि उसकी सब लिस्टिंग की जा रही है और उसका पैसा हम भरने के लिए तैयार हैं, हम वो पैसे भरेंगे और उसके बाद से उनको वापस भेजा जाए। लेकिन हम किसी भी सरकार से, जो भी सरकार भारत सरकार है उससे रेलवे मंत्रालय से मांग करते थे कि अपने जो गरीब मजदूर हैं जो यहाँ पिछले एक सवा महीने से रह रहे थे और अब उनको एक आशा जगी कि हम अपने वतन वापस जाएंगे, तो वो अगर इनका ये किराया नहीं लिया जाए तो ये ज़्यादा अच्छा। इसके पहले भी इस तरह की अगर कोई घटनाएं हुई हैं तो इसके पहले की सरकारों ने भी माफ़ किया और उनको वतन वापस भेजा है। यही एक आ, मतलब ये दोहरी नीति है कि विदेश में जो जो लोग पैसे वाले हैं, जिनके पास सुविधाएं हैं, उनको तो बिना बिना मूल्य हवाई जहाज़ के द्वारा वापस लाया जा रहा है और जो एक गरीब मजदूर जो मजदूरी करके प्रतिदिन एक घर में पाँच पाँच सात सात लोग रहते थे और उनको उनसे किराया वसूला जा रहा है। एक परिवार में अगर चार आदमी है तो करीब पच्चीस सौ अट्ठाईस सौ रुपये उनसे लिए जा रहे हैं, वो कहाँ से देंगे? अभी यहाँ पे आ, कम से कम पच्चीस से तीस हज़ार लोगों की भीड़ थी और सभी लोग एक परिवार में चार चार बच्चों को गोद में लिए इस बयालीस डिग्री टेम्परेचर में पैदल स्टेशनों पे जाना, तमाम जो हेल्पलाइन शुरू किए गए उनको ये जानकारी नहीं कि इसको कैसे उसका कैसे फिलअप करना है। ये सरकार थोड़ी इसको थोड़ा और सुविधा उनको उपलब्ध कराए और सबसे बड़ी चीज़ है कि उनसे किराया ना लिया जाए, ये मुख्य मुद्दा है। और सामाजिक संगठनों से भी मांग करूंगा, जो भी संगठन है वो चाहे किसी भी धर्म से है, किसी भी राजनीति से है, तो कृपया करके कि कम से कम उनसे वो भारत सरकार से मांग करे कि ये किराया बंद किया जाए और उनको मुफ्त में उनके वतन वापस भेजा जाए।